एवरीवन गुड मॉर्निंग चलिए आज हम प्रैक्टिस करेंगे एक्सरसाइज 1.4 अब 1.4 क्या है? ये है अपना कंपेयरिंग नंबर्स ओके हमारा टॉपिक है कंपेयरिंग नंबर नंबरों के बीच में हमें कंपेयर करना है ओके चलिए तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है सर्कल द ग्रेटेस्ट नंबर अब यहाँ पर है वन ए नंबर पे है one thirty five one seventy nine one sixty. अब हमें नंबरों के नंबर पता करने के लिए हमें सबसे पहले नंबर्स आने चाहिए। वन हंड्रेड वन से टू हंड्रेड तक के नंबर हमें भरने चाहिए। ओके तो ये कैसे नंबर है हमारे? तीनों कैसे नंबर दिख रहे हैं? थ्री डिजिट नंबर है यहाँ पर। ओके अब यहाँ पर देखिए, टेंस प्लेस में यहाँ देखेंगे क्या बड़ा है? वंस वंस, तीनों में वंस है, इक्वल है। अब टेंस में देखेंगे क्या बड़ा है, थ्री, सेवन और सिक्स, तो सबसे बड़ा क्या है, सेवेंटी नाइन, सेवन है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या आया हमारा seventy nine, one seventy nine जो है वो ग्रेटर नंबर है। अब बी नंबर ऑप्शन देखेंगे, fifty four, eighty four, one forty seven. अब ये दो नंबर देखिए अपने आप में समझ में आ रहा है कि ये टू डिजिट नंबर है तो ये छोटे ही हैं, तो थ्री डिजिट नंबर हमेशा बड़ा होता है, तो यहाँ पर थ्री डिजिट नंबर पे इस तरह से सर्कल करना है हमें। ओके, इसी तरह से यहाँ पर भी one twenty eight, one ninety one, one forty six. अब इनमें अब कंपेयर करो क्या बड़ा हो सकता है, जो नाइन्टी वन है वो बड़ा हुआ तो बड़े में यहाँ पर सर्कल की कर देंगे। इस तरह से one fifty four, one seventy six, one thirty five. तो ये आप आप लोगों को इसके आगे आप लोगों को खुद करना है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे second number question, circle the smallest number. अब सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर क्या है? अभी हमने सर्कल द लार्जेस्ट नंबर मतलब बड़े डिजिट में हमने अभी सर्कल करना सीखा। इससे पहले हमने क्लास शायद फर्स्ट में थ्री डिजिट नंबर में कंपेयर करना नहीं सीख पाए, नहीं सीखे होंगे कि कितनी बड़ी संख्या है, क्योंकि वहाँ तक हमने हंड्रेड तक के नंबर ही पढ़े होंगे। लेकिन यहाँ पर हमें क्या करना है, थ्री डिजिट नंबर मतलब हंड्रेड के बाद वाले नंबर्स हों को हमें लर्न करना है, फिर हमें इसमें कंपेयर कर पाएंगे कि कौन सी डिजिट बड़ी है कौन सी छोटी है। तो बात हो रही थी यहाँ पर स्मॉलेस्ट नंबर की, है ना। तो अब यहाँ देखेंगे कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। One twenty five, one forty six, one twenty six. अब कौन सा बड़ा नज, छोटा नज़र आ रहा है यहाँ पर?
One twenty five smallest number है। One seventy five, one twenty six, one fifty nine, तो सेवेंटी फाइव और फिफ्टी नाइन भी बड़ा है तो छोटा क्या है? ट्वेंटी सिक्स, तो ये है one twenty six smallest number हुआ। इसी तरह से यहाँ देखेंगे one hundred three, one hundred thirteen और थर्टीन, ये तीनों, ये दोनों कैसे हैं? डबल डिजिट नंबर है स्मॉल, और ये थर्टीन जो है वो टू डिजिट नंबर है। तो इस तरह से हमें सॉल्व करना है। तो आप ये दो क्वेश्चनों को इस तरह से सॉल्व करेंगे आगे। अब बात करेंगे compare the given numbers and write the compare comparest sign less than और equal to sign, less than और ग्रेटर देन का इक्वल टू का साइन इसमें अभी नहीं है, ठीक है। इसमें सिर्फ टू करना है, लेस देन और ग्रेटर देन का करना है। तो जैसे हमने पहले भी इसकी प्रैक्टिस कर चुके हैं less than greater than equal to sign का, है ना, तो वही है। अब यहाँ पर हमको कंपेयर करना है, दो नंबरों के बीच में कंपेयर करना है कि कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो यहाँ पर देखेंगे फिफ्टीन और सिक्सटी फाइव में, तो इसमें क्या बड़ा है नंबर, सिक्सटी फाइव बड़ा है, तो यहाँ पर सिक्सटी फाइव हम इस तरह से हमने इसका साइन लगाया, ओके, क्योंकि ये नंबर बड़ा है। अब बी नंबर में देखेंगे वन फोर्टी एट और यहाँ पर नाइन्टी वन। अब ये तो अपने आप में कंपेयर करते बन रहा है क्योंकि ये टू डिजिट नंबर है और ये थ्री डिजिट नंबर है, तो अपने आप में ये है कि ये वन फोर्टी एट जो है वो थ्री डिजिट नंबर है, तो वो बड़ा है, बड़ा नंबर है। इसी तरह से ये भी फोर्टी नाइन और वन ट्वेंटी, ये भी वैसे ही है, ये भी वैसे ही है। अब यहाँ बात करते हैं, ये थ्री डिजिट नंबर है और ये भी थ्री डिजिट नंबर है। अब इसमें कैसे कर सकते हैं हम, one eighty four, one eighty, one eighty eight, one eighty four. हाँ, अब यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर फोर है और यहाँ पर एट है। अब यहाँ पर दोनों में एटीन और एटीन दिया है, तो हम कंपेयर किससे करेंगे, वन से करेंगे, वंस प्लेस से। तो वंस प्लेस में देखिए एट बड़ा होता है और टेन छोटा होता है, तो बड़ाई की तरफ कहाँ जाएगा, वन एटी एट की ओर हमें इस तरह से इसमें साइन करना है, ठीक है। इसी तरह से और नंबर आप लोग खुद करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। Tick the smaller number among the given numbers, one has been done for you. अब इसे हमें क्या करना है, स्मॉलर जो नंबर है उसमें हमें टिक करना है।
सब जितने भी क्वेश्चन है ये सब कंपेयर करने वाले हैं, तो इस तरह से हमें कंपेयर करना। तो स्मॉलेस्ट छोटे नंबर पे हमें टिक करना, जैसे सिक्सटी और टू हंड्रेड, ये अपने आप में समझ में आ रहा है कि ये छोटा नंबर है। One thirty, one fifty five, अब यहाँ पर क्या आएगा, वन थर्टी में टिक आएगा। वन एट्टी, वन फोर्टी, तो वन एट्टी में आ जाएगा, sorry smallest number one forty में आएगा। One seventy, one seventy five, तो वन सेवेंटी में आएगा। One hundred ten, one hundred fifteen, तो क्या आएगा, वन हंड्रेड टेन में आएगा। इसी तरह से ये आपको और क्वेश्चन करना है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। Tick the greater number among the given number, one has been done for you. ये आपको खुद करना है। अब इसमें आपको ग्रेटर नंबर में टिक करना है, ठीक है ना। जैसे अभी हमने इसके पहले स्मॉलर नंबर में टिक किया था, अब ग्रेटर नंबर में आपको टिक करना है। जैसे one twenty five, one thirty five, तो ट्वेंटी फाइव छोटा होता है, थर्टी फाइव बड़ा होता है। वन नाइन्टी बड़ा होता है, वन एटी छोटा होता है, तो वन नाइन्टी में हम टिक करेंगे। वन फिफ्टी बड़ा होता है, वन फिफ्टी फाइव बड़ा होता है, वन फिफ्टी बड़ा होता है, वन फिफ्टी फाइव बड़ा होता है। इस तरह से आपको समय इस तरह से टिक करने हैं। तो आज हमने प्रैक्टिस किया है वन एक्सरसाइज वन पॉइंट फोर, तो इसे आप अपनी कॉपी में पूरी, पूरा कंप्लीट करेंगे वन पॉइंट फोर को। Okay students.